बच्चों को ना हर दिन कुछ ना कुछ नया टेस्टी यूनिक चाहिए। तो चलिए आज बनाते हैं बच्चों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी टेस्टी मसालेदार लौकी पूरी, जिन्हें चाहे आप breakfast, लंच, डिनर में खाएं या बच्चों के लिए टिफ़िन में बना कर दें, ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो यहाँ पर मैंने लौकी ली है और ये ना थोड़ी बड़ी है लौकी, तो मैं इसमें से आधी लौकी इस्तेमाल करूँगी और आधी लौकी मैं रख देती हूँ। लौकी को मैंने पहले से धोकर लिया है। आपको क्या करना है, लौकी को छील लेना है। ज़्यादातर घरों में बच्चे हों या बड़े, लौकी का नाम सुनते ही मुंह बना लेते हैं। लौकी तो खाना कोई पसंद ही नहीं करता, लेकिन इस तरीके से घर में सभी लोग लौकी आसानी से खा लेंगे। लौकी को छीलने के बाद थोड़ा सा हिस्सा इसका आगे की तरफ से निकाल दिया है और अब हम लौकी को घिस लेंगे। तो जो बारीक वाला ग्रेटर होता है ना, उसकी हेल्प से आपको लौकी को घिसना है। तो यहाँ पर हमने ये लौकी घिस ली है और ये देखिए इस तरीके के लच्छे हमने बनाकर तैयार किए हैं। अब एक बड़े बर्तन में एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है और इसमें हम डाल देंगे टू टेबल स्पून सूजी। सूजी डालने से ना जो पूरी होंगी उनका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब यहाँ पर जो लौकी घिस कर ली थी वो डाल दी है। एक चम्मच हमने अजवाइन डाली है। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। इसमें जाएगा एक चम्मच धनिया पाउडर। ये इसमें जा रहा है आधा चम्मच गरम मसाला। दो से तीन पिंच हींग डाल दें और इसमें आप आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें। साथ में डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अब इसमें आप टू टेबल स्पून ऑयल या घी डाल दें। सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अभी आपको इसमें पानी नहीं डालना क्योंकि लौकी में काफ़ी सारा पानी होता है। पहले अच्छी तरह मिक्स करें, फिर ज़रूरत होने पर थोड़ा पानी डालें। तो थोड़ा सा मैं पानी डाल रही हूँ और डो लगाकर तैयार करूँगी। इस डो को ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाना है, हल्का सा हार्ड डो लगाकर हम तैयार करेंगे। बहुत अच्छे से गूंद कर इसे तैयार कर लेना है। कुछ बच्चों को ना टिफ़िन में पूरी ले जाना बहुत पसंद होता है, तो नॉर्मल पूरी से हटकर कुछ इस तरह की मसालेदार lauki ki poori बनाई जाए तो बच्चों को बहुत पसंद आएंगी। अब हमने एकदम बढ़िया सा डो लगाकर तैयार किया है और डो को ना रेस्ट पर नहीं रखना है, बस इससे आपको इस तरह लोइयाँ बनानी है। तो जिस तरह की पूरी आपको पसंद हो, छोटी बड़ी, उसके अकॉर्डिंग आप ये लोइयाँ बना लें। तो पहले हम सारे डो से लोई बनाकर तैयार कर लेंगे और उसके बाद हम इन्हें बेलेंगे। तो यहाँ पर आपको इस लोई के ऊपर हल्का सा ऑयल या घी लगाना है और इसे बेल लेना है। पूरी को ना सभी तरफ से एक जैसा बेलेंगे तो ये बहुत अच्छे से फूलेगी। तो हम इस तरह पहले सारी पूरियाँ बेल कर तैयार कर लेंगे।
तो मैंने देखिए काफ़ी सारी पूरी बेल कर तैयार कर ली हैं और अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो पूरी को फ्राई करने के लिए ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम भी हाई हो। गरम तेल में पूरी डालें और इसे डालते ही ना इस तरीके से आपको दबाना है ताकि से ये अच्छे से फूल जाए। ये देखिए जैसे आप दबाएंगे पूरी फूल जाएगी, फिर इसे पलट दें और इसके ऊपर इस तरीके से गरम गरम ऑयल डालते जाएं। पूरी फ्राई हो चुकी है, कलर बहुत ही अच्छा आ गया है, एकदम फूल गई है, इसे निकाल लेंगे। इसी तरीके से सारी पूरी हम फ्राई करके तैयार करेंगे। इन पूरियों को ना डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कीजिएगा, जिससे ये अच्छी करारी सी हो जाएंगी और खाने में टेस्टी लगेंगी। अगर आपके घर में कोई पार्टी है, गेस्ट आ रहे हैं, तो नॉर्मल जो पूरी आप बनाते हैं ना उससे हटकर ये लौकी की मसालेदार पूरी बनाइएगा, आपके गेस्ट इन्हें खाकर खुश हो जाएंगे। तो ये देखिए हमने ये पूरी सर्व कर ली है, बहुत ही मज़ेदार बनी है। इन पूरी को खाने के लिए आपको किसी सब्जी, अचार या चटनी की भी ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही खाएंगे तो भी ये बहुत ही यम्मी लगेंगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें।